गिद्ध, जिसे वल्चर भी कहते हैं, एक शानदार, ताकतवर और आकर्षक पक्षी है, जिसकी खान-पान की आदतें पारिस्थितिकी तंत्र या हमारे इकोसिस्टम के लिए बहुत जरूरी हैं। तो चलिए जानते हैं गिद्धों के बारे में। गिद्ध एक मांसाहारी पक्षी है जो भोजन के रूप में मरे हुए जानवर, छोटे पक्षी और मुर्दों का सेवन करने में समर्थ होते हैं। गिद्ध शिकारी पक्षियों के अंतर्गत आने वाले मुर्दाखोर पक्षी हैं। ये सब पक्षी को दो भागों में बांटे जा सकते हैं। पहले भाग में अमेरिका के condor, king vulture, Californian vulture, turkey buzzard और अमरीकी Black vulture आते हैं। और दूसरे भाग में अफ्रीका और एशिया के राजगिद्ध, काला गिद्ध, चमर गिद्ध, ग्रिफोन गिद्ध और गोबर गिद्ध मुख्य रूप से आते हैं। इनका आकार एवं बनावट काफी आकर्षक होता है। गिद्ध पक्षी औसतन 1.5 से 2.3 फीट तक लंबा और इसके पंख का फैलाव 5 फीट तक होता है। वही Andean condor नामक प्रजाति का गिद्ध 3.3 फीट से 4.5 फीट तक लंबा एवं इसके पंख का फैलाव लगभग 10 फीट तक होती है। गिद्ध की सबसे छोटी प्रजाति Black vulture है, जो लगभग 0.6 फीट लंबा होता है। धारदार नाखून, काले रंग की छोटी पूंछ और पंख जो गोलाकार होते हैं, नोकदार चोंच कुछ मोटी होती है। गिद्ध पक्षी का वजन औसतन 5 से 7 किलोग्राम तक हो सकती है। वही Andean condor प्रजाति का गिद्ध 15 किलोग्राम तक होता है और Black vulture प्रजाति का गिद्ध 0.8 से 1.8 किलोग्राम के बीच होता है। नर एवं मादा गिद्ध का वजन लगभग समान होता है। गिद्ध पक्षी के प्रजनन के लिए अनुकूल मौसम शीत ऋतु होता है। मादा गिद्ध वर्ष भर में दो से तीन अंडे देती है। लगभग 40 से 45 दिनों तक नर एवं मादा गिद्ध दोनों अंडे को सेते हैं और मिलकर शिकारियों से अपने अंडे की रक्षा करते हैं।
इसके पश्चात बच्चे अंडे से बाहर निकलते हैं। बच्चों को उड़ान भरने में तीन से चार महीने का समय लगता है। तब तक उनके लिए भोजन का प्रबंध नर एवं मादा दोनों मिलकर करते हैं। इनका घोंसला अन्य पक्षियों की तरह सुंदर नहीं होता है। गिद्ध पक्षी अपना घोंसला ऊंचे ऊंचे वृक्षों एवं ऊंचे पत्थरीले भाग में बनाते हैं। इनका घोंसला छोटी तिनकों, घास, प्लास्टिक, पत्ते इत्यादि का बना होता है। यह मानव आवास के आसपास रहना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं। गिद्ध का औसतन जीवन काल 20 से 25 वर्ष तक होती है। Kings vulture प्रजाति का गिद्ध 30 वर्ष तक जीवित रहता है। वहीं Black vulture नामक प्रजाति का गिद्ध मात्र 10 वर्ष तक जीवित रहता है। गिद्ध पक्षी की महत्वपूर्ण जानकारी जो आपको जानना चाहिए। गिद्ध एक सामूहिक पक्षी है जो समूह में रहना पसंद करती है। गिद्ध आकाश की ऊंचाइयों में लगभग 8000 फीट ऊंचा उड़ सकता है। गिद्ध पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ सकता है। गिद्ध एकमात्र ऐसा जीवधारी है जो भोजन में 80 से 90 परसेंट हड्डियों को आसानी से पचा लेता है। इसकी कुल 23 प्रजातियां पाई जाती हैं, जिनमें से पांच प्रजाति मुख्य है। पहले नंबर पर आता है Andean condor. Andean condor चार दशमलव पांच फीट लंबा एवं दिखने में सफेद, काला एवं भूरे रंग का होता है। इसका मूल निवास स्थान दक्षिणी अमेरिका है। Andean condor गिद्ध पक्षी की बिगेस्ट प्रजाति है। दूसरा है भारत का Indian vulture. यह आकार में 2.5 से 3 फीट लंबा एवं दिखने में मटमेले भूरे रंग का होता है। इसकी उपस्थिति भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, म्यांमार, अफगानिस्तान देश में है। तीसरा है Eurasian griffon vulture. यह गिद्ध की सबसे पुरानी प्रजातियों में से एक है जो 3.5 फीट लंबा एवं दिखने में भूरे व सफेद रंग का होता है। इसकी उपस्थिति यूरोपीय देशों में है।
चौथा Black vulture. यह गिद्ध की नवीन प्रजातियों में से एक है, जो आधा फीट लंबा एवं दिखने में काले रंग का होता है। इसकी उपस्थिति अमेरिकी देश में है। यह गिद्ध की सबसे छोटी प्रजाति है। पांचवा किंग वल्चर। यह केवल उष्णकटिबंधीय वनों में रहना पसंद करता है, जो 2.5 फीट लंबा एवं दिखने में सफेद, गुलाबी एवं काले रंग का होता है। इसका मूल निवास स्थान अर्जेंटीना एवं मेक्सिको है।